उस्मानी राष्ट्रीय मंच आगरा के बैनर तले रविवार को उन नवनिर्वाचित पार्षदों का सम्मान किया गया, जिन्होंने हाल ही में चुनाव में अपने अपने क्षेत्र में जीत दर्ज कर उस्मानी समाज का नाम रोशन किया है। कार्यक्रम के दौरान उस्मानी राष्ट्रीय मंच के वरिष्ठ पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद रहे।
ताजनगरी में रविवार को उस्मानी राष्ट्रीय मंच आगरा के बैनर तले उस्मानी समाज से जुड़े सभी नवनिर्वाचित पार्षदों का सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें आगरा, Fatehpur Sikri, मथुरा के सभी नवनिर्वाचित पार्षद गणों का सम्मान मुख्य मंच पर साफा और मोमेंटो भेंट कर किया गया। इस दौरान उस्मानी मुस्लिम समाज से जुड़े तमाम वरिष्ठ लोग कार्यक्रम में नवनिर्वाचित पार्षदों का हौसला बढ़ाते हुए नजर आए।
हमने आज जो नवनिर्वाचित पार्षद जितने भी आगरा शहर और आगरा Fatehpur Sikri, मथुरा के जितने भी पार्षद हुए हैं, उनका स्वागत सम्मान किया है और उनको आगे काम करने के लिए प्रोत्साहित किया है। समाज को आगे बढ़ाने के लिए पढ़ाई पर, एजुकेशन पर, चिकित्सा पर, लोगों की शादी ब्याह पर जो दहेज पर उल्टा सीधा खर्चा करते हैं, उनके लिए हमने आज उनको मंथन किया है।
आज के प्रोग्राम से हम समाज में एक प्रेरणा देना चाहते हैं कि समाज के जो लोग हैं हमारे, जो हमारा राजनीतिक जो स्ट्रक्चर है बहुत कमज़ोर है। समाज हमारा पूरे शहर में बहुत है, राजनीतिक स्ट्रक्चर बिल्कुल भी नहीं है। आज इसलिए इन सभी नवनिर्वाचित पार्षदों को बधाई देने के लिए बुलाया है और आगे आने वाली पीढ़ियों को भी राजनीति में आने के लिए बुलाया है कि भाई आप भी राजनीति में आके उतरे।
कार्यक्रम के दौरान समाज को कैसे जोड़ा जाए और देश और राज्य में अपनी राजनीतिक हिस्सेदारी कैसे बढ़ाई जाए जैसे विषय पर चिंतन किया गया। इस दौरान बच्चों को एजुकेशन सेक्टर में आगे बढ़ाने, खेल के क्षेत्र में गरीब और असहाय बच्चों को मदद दिलाने जैसे कई विषयों पर भी चर्चा की गई।
मैं जो पिछला जो मेरा कार्यकाल था वो बीजेपी के अकॉर्डिंग मेरा because of Covid सही रहा, क्योंकि मैंने अब तक के पार्षदों का सारा रिकॉर्ड तोड़ा है। जो भी काम है, मेरा काम करीब पौने चार करोड़ के आसपास पहुंच गया और अब जो कार्यकाल जो मेरा रहेगा वो इंशाअल्लाह पहले से काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि पहले तो हमें मतलब इतनी नॉलेज नहीं थी, मुझे एक्सपीरियंस हो गया, तजुर्बा हो गया।
मंच पर मौजूद सभी पार्षद गणों ने एक एक करके अपने विचार और भावनाओं को कार्यक्रम के दौरान अपने लोगों के बीच रखा, जिस पर उन्हें कई सुझाव भी मिले। नवनिर्वाचित पार्षदों का कहना है कि जिस तरह उनके क्षेत्र की जनता ने उन पर भरोसा दिखाया है, वह उसी अनुरूप अपने क्षेत्र का विकास करेंगे और अपने उस्मानी समाज का नाम रोशन करेंगे।
ये राष्ट्र उस्मानी राष्ट्रीय युवा मंच के लोगों ने पार्षदों, जो पार्षद लोग जीते हैं उनके इस्तकबाल के लिए और ये प्रोग्राम रखा था। हम समाज की भागीदारी के लिए सभी लोगों से ये आग्रह करेंगे कि आप सब लोग आगे आएँ और शिक्षा पर ज़्यादा जोर देंगे कि जब आदमी शिक्षित होगा तो समाज भी आगे बढ़ेगा और सारे काम भी आगे बढ़ते रहेंगे।
जी, उस्मानी राष्ट्रीय मंच ने बहुत अच्छा मतलब हम लोगों का सम्मान किया और ये शुरू से ही काम करते हुए आ रहे हैं उस्मानी समाज के लिए, मुस्लिम समाज के लिए।
जी, एक मिलके काम करने के लिए हुआ है कि सब मुस्लिम समाज मिलके काम करे और एक दूसरे प्रत्याशी की मदद करे।
कुछ नवनिर्वाचित पार्षदों का कहना है कि वह मुस्लिम समाज को जोड़ने का काम करेंगे और भविष्य में होने वाले चुनावों में अपने बड़ों की बात को मानते हुए अपना प्रतिनिधि चुनाव में उतारेंगे और उसे विजयी भी बनाएँगे। Sea News के लिए अनिल सिंह की रिपोर्ट।